Hello everyone, welcome to the new world with IITian thinking. यह आप क्वेश्चन देख रहे हो जो कि JEE mains 2021 में पूछा गया था शिफ्ट टू में। तो ये क्वेश्चन में मैं आपको SN2 reaction के बारे में बताऊंगा, ठीक है। और हमारा जो गैब्रियल थैलामाइड टाइप रिएक्शन होती है आपने पढ़ा होगा, आपको उसके बारे में पता चलेगा। तो जो भी इस क्वेश्चन से हम कॉन्सेप्ट सीखेंगे, मतलब ऐसा नहीं कि हम आपको डायरेक्ट बताते गए बात खत्म, नहीं, हम आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देंगे ताकि अगर आपको रिएक्शन का थोड़ा भी आइडिया हो ना तो चीज़ें समझ में आए आपको, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे ये एक तरह से दिख रहा है आपको, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, मतलब एक तरह का साल्ट गिवन है। तो अब यहाँ पे ये जो नेगेटिव वाला पार्ट है ना, ये क्या करेगा, पॉजिटिव खोजेगा। आप कहोगे सर ये बगल में पॉजिटिव है तो साल्ट मतलब क्या हो जाते हैं, वो हमेशा पॉजिटिव निगेटिव फॉर्म में भी रह सकते हैं, तो इसे आप इग्नोर कर देना ना, इससे अब मतलब नहीं है, ये हमेशा न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा, ये एन वाला पार्ट, ठीक है। तो ये वाला कहाँ अटैक करेगा, इस कार्बन पे जाके अटैक करेगा। किसी के मन में ये डाउट होगा यहाँ क्यों अटैक किया, क्योंकि ये कार्बन पे पॉजिटिव है और इस पे नेगेटिव है। ऐसा क्यों, क्योंकि ब्रोमीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, कार्बन इलेक्ट्रोपॉजिटिव है ना, कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब उसे नेगेटिव चार्ज नहीं पसंद, तो इसलिए इस पे पॉजिटिव है, इस पे नेगेटिव है। तो ये जो रिएक्शन हुई है ना, ये SN2 reaction हुई है। कौन सा, SN2। अच्छा, SN2 reaction में ना हमेशा क्या फेवरेबल होता है, जहाँ लेस स्टेरिक साइड फेवरेबल होता है, लेस स्टेरिक, ठीक है ना, जैसे वन degree, two degree, three degree, ठीक है। लेकिन अगर SN1 reaction होती है ना तो वहाँ पे क्या होता है, थ्री डिग्री, टू डिग्री, फिर वन डिग्री। और ये हमेशा एक ही स्टेप में होता है, मतलब simultaneously bond breaking, bond bond forming होता है, ठीक है ना, याद रख लेना। और बैक साइड अटैक होता है। कुछ ये इंफॉर्मेटिव चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। SN2 में बैक अटैक होता है, ठीक है। तो ये अटैक करेगा और ये जैसे ही अटैक किया ना, ये वाला यहाँ पे, ये लिविंग ग्रुप की तरफ बाहर निकल जाता है, ठीक है ना, अच्छा लिविंग ग्रुप होता है। तो हमारा देखो बन क्या जाएगा यहाँ पे, ये तो था ही, और यहाँ से ऐसे, ठीक है, ऐसे। और देखो अटैक कौन किया था, नाइट्रोजन, ठीक है, कहाँ अटैक किया था, इस पे, तो सी एच टू दिख रहा है, और हमारा ये भी लगा था तो सी एच टू। अब देखो ये था ना, ये लगा था, तो बेंजीन रिंग हम लगा देते हैं, ठीक है, ये लग गया। अब किसी के मन में ये भी डाउट होगा कि सर यहाँ पे नेगेटिव था और ये नेगेटिव कहाँ चला गया, तो देखो नेगेटिव और पॉजिटिव मिलके क्या बनाते हैं, न्यूट्रल बना देंगे, क्या हो जाएगा, न्यूट्रल। तो यहाँ नेगेटिव था, यहाँ पॉजिटिव, कहोगे यहाँ पार्शियल पॉजिटिव था, तो वो अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए पॉजिटिव ही समझो उसे। तो नेगेटिव पॉजिटिव मिलके न्यूट्रल बना दिए और बॉन्ड बन गया ये यहाँ से, ठीक है। अब देखो <clears throat> अगले स्टेप में यहाँ पे क्या कराया था, H three O plus given था, या hydrolysis आप ऐसे समझो, क्या hydrolysis.
hydrolysis वर्कअप के लिए हो जाता है, ठीक है ना, मतलब hydrolysis, ठीक है ना, वर्कअप में यूज हो जाता है। hydrolysis मतलब ऐसे ही समझो एच टू ओ का ब्रेक, लिसिस मतलब तोड़ना, हाइड्रो मतलब पानी, तो एच टू ओ का ब्रेकेज, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर ऐसे गैब्रियल वाला रिएक्शन होता है ना, गैब्रियल थैलामाइड टाइप, तो इसे बॉन्ड को ब्रेक करते हैं और इसके इस साइड वो एच आता है जो यहाँ hydrolysis हुआ है वही एच इधर आके जुड़ता है। इसी तरीके से ओ एच यहाँ आता है और एच यहाँ जुड़ता है। तो देखो हमारा बन क्या जाएगा, ये एक तो ये बन गया, पहले इसे बना देते हैं, ठीक है। ये बेंजीन था, सी एच टू और एन एच टू बन गया, ठीक है। और एक तो हमारा इधर वाला पोर्शन बन जाएगा, वो क्या है, थैलिक एसिड, ठीक है, ऐसे। और देखो सी डबल बॉन्ड ओ था और ओ एच आ गया भाई, टेरेथैलिक एसिड, तो ये, ये हो गया, ठीक है, और ओ एच यहाँ आ गया, ठीक है।
हम्म हम्म।
बाकी कुछ डाउट हो तो पूछ लेना कमेंट सेक्शन में, ठीक है।
नहीं।
Thank you.